आपने फ्लेटव्लोग एप में लाइब सर्ट को कैसे इंप्लीमेंट कर सकते हो तो दोको यार बहुत ही सिंपल है है, सबस्कित मैं आज किस वीडियो में करने क्या वाल हो सबसे पहले मैं यह बतायता हूँ तो देखो मैं आप प्रोडक्क listing शो करने वाद हूँ, जिसमें सारे तरह की प्रोडक्त होने वाद है, शो, स्मार्टपून, फ्रैक्निस, सारे तरीक है, और जैसी में सर्च करोगा, तो मेरे जो प्रोड़क्ट है जो नीचे शो वो रहे लिस्टिंग में वो फिल्टर होके शो होई ठीक है तो बहुत ही सिंपल है और इसको हम API की हल्ट से करने वाले और इसमें हम यूज करेंगे इस प्रोड़क्ट.gson API का और बहुत ही सिंपल API है और मैं आप कहते हो कि भाई इजी है ठीक है तो देखो मैं इस क्लूज करूँ है इनकी जो सर्च API है इस API को मैं कॉपी करके पेस्ट करके दिखाता हूँ यह करता क्या है आपको सर्च फंशनलिटी प्रोवाइड करता है ठीक है सब्सक्राइब इन्होंने फोल सर्च किया है तो मिलेको फोल से रिलेटे सारे देगा क्योंकि मैंने यहां पर सर्च फिल्ड को कुछ दिया ही नहीं है तो सर्वर पर जो भी प्रोड़क्त दे इससे मेरे को सारे प्रोड़क्त रिटन करवाती है ठीक है तो इसी API के मैं यूज करने वादा अपने एप में तो मैं सिंप्लिस को बढ़ता हूँ कॉप क्योंकि मेरे यह value है वह static नहीं होने वादी यह dynamic होने वादी है तो मैं सिंप्ली क्या करूँगा इसके जगह पर एक variable बनाऊगा जिसका नाम रखूँगा search value और इसको copy करके एक variable डिग्लेर करता हूँ ठीक है और इसके टाइप लेगा string लेगा ठीक है मैं save करता हूँ और य यह आप मैं करता हूँ test तो यह मेरे को आप phone से related सारे product दे देगा ठीक है तो आप मैं क्या करूँगा JSON part define करूँगा क्यों JSON part होता क्या है JSON part होता है कि पूरे JSON में से कुछ specific part कुछ specific data को आपको अगर retrieve करना है तो आप JSON part rewind कर सकते हो यह मैंने पिसली वीडियो बहुत सारी वीडियो मता है ठीक है तो मैं simply क्या करूँगा recommended में जाके choose करना हूँगा आप manually भी लिख सकते हूँ और यह आप मैं इस खनाल देता हूँ product data ठीक है और मैं करता हूँ save तो देख यार हमने API को setup कर लिया है आप हमें सबसे पहले क्या करना है product listing को show करना है मतलब जितने भी product हमारे API से आ रहे है उसको show करना है तो यह बहुत ही easy process है और मैं अपने इस लिडियो में ही बता रहा है इसको करना कैसे मैं simply जाता हूँ अप कोई भी variable set नहीं कर रहा हूँ क्योंकि अभी हम सिर्फ product listing को show करा रहे है इसमें कोई भी search value को implement नहीं करा रहा हूँ तो मैं इसको confirm और मैं जाता हूँ और dynamic children को generate कर लेता हूँ तो मैं आपकोई भी variable का नाम दियता हूँ मैं लिदता हूँ product item और इसमें अपने API का response choose कर लेता पूरा product data के नाम से आ रहा है तो मैं simply expected करता हूँ और confirm करके जैसे मैं confirm करूँगा और okay करूँगा तो आप मिरसे यह कह रहा है कि भाई आप अपने product में variable set करता हूँ मतला name के जगव पे price के जगव पे image के जगव पे जो भी आपकी data आ रहा है API से उसको setup कही हूँ तीक है मै मैं simply जाता हूँ नाइकी पे और यहां पे product item और देखा सरव बदा जता हूँ मैं simply जाता हूँ यहां पे और यहां पे name की जगव पे title चाहिए और यहां पे JSON part डिफाइन करता हूँ dollar dot title और यहां पे confirm करता हूँ अब मैं प्राइस चाहिए तो price में मैं रहा है price और मैं simply जा चूज करने पर यहां पे और यहां पे मैं product item चूज करके thumbnail चूज करूँगा ठीक है confirm करूँगा तो मेरे जितने मी product है आब वो dynamic generate हो जाएंगी मैं एक बार check कर ले तो जो मेरा column है वो scroll पे set है ठीक है तो इसको एक बार चलते हैं टेस्ट करके देखते हैं कि हमारे जितने मी product है वो at least product listing जो show हो रही है कि नहीं once यह show हो जाएगी उसके बार हम search को implement करेंगे तो मैं simply test mode पर click करता हूँ और यह हमें test mode उपन करके देगा तो तो इसको करते हम skip तो दो बार मैं आ चुको अपना testing mode और यहा पर मेरे मेरे सारे product show हो रहे है जो भी मेरे को EPA से मिल रहे है तो यह बहुत ही simple है आपको करना क्या पड़ेगा इस list view को और इस search bar को आपस में sync करवाना पड़ेगा जिससे मैं कुछ भी search करूँ तो मेरे को उसी से related data मिले तो यह करने के लिए आपको करना पड़ेगा simply मैं एप में चलता हूँ मैं जारो list view में जहाँ आपर मैंने एक variable बना होगा और यहाँ पर search value अब आपको कि search value में value आई की कावस ठीक है क्योंकि मेरे को value पता नहीं कि user phone search करेगा या user smartphone search करेगा ठीक है मुझे नहीं पता तो मैं कह रहा हूँ कि इसमें जो value है वो user के ही ऊपर छोड़ दो मतलब user कुछ कुछ भी लिखे वो मेरे को मिल जाए तो म जो भी data user ऐसे डाल कर रहा है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा तो मिल से अब इससे हो गा क्या कि user कुछ भी लिखे अपने सर्च फिल्ड में जेला जाएगा और मैरे को उससी से related data मिल जाएगा अब सारे चीजी हो चुग है अब आपको सिरफ एक last option को चेक कर रहा है आप इस पर क्लिक करोगे और यहाप एक option होता है अब update page on change उसको चेक करोगे रहा ठीक है और यहाप एक timing देजनी है आप सब्सक्राइब आप पुछोगी है कि यह है सब्सक्राइब आप इसनों कोई पर डेटा लिख रहे हो तो यह page को refresh करता है नया वाला डेटा मेरको शो कराना है तो मेरको page को refresh करना पड़ेगा तो उसलिए मैंने इसको चेक किया है जो कुछ भी user data लिखे वो मेरको page को refresh करते है तो सारी चीज़ हो चुगी है एक बार चलते टेस्टिंग मोड पे और उसको एक बार टेस्ट करके दीखते है कि जो भी हम आपको विश्वास नहीं और आपको नेटवर्क एक क्वेस्ट भी दिखा आयता हूं मैं सिम्पलिस पर नेटवर्क एक्वेस्ट करता हूं और यहां पर आपको नेटवर्क एक्वेस्ट निखाता हूं ठीक है सपोर्ज मैं आपकर कुछ भी लिखता हूं मैं आपकर लिखता हूं फोन मैं आपकर लिखता हूं मैं आपकर लिखता हूं आई फोन मैंने यहां पर क्लिक जहाब से पहले, आपने इतना आई, ठीक है, तो देखो एक network request call होई पहले IP के नाम से, फिर IPH के नाम से, और IPH से related जितनी भी product है, वो मेरे को उसमें show करके देती ही, ठीक है, तो आई ओप आपको इस समझ में आया हुआ, कि आपने filter flow app में light search को कैसे implement कर सकते हो using API, तो आ